नमस्कार, मैं शिखा चौहान और आप देख रहे हैं PRB. bihar के पूर्व मंत्री और वरिष्ठ नेता रामजतन सिन्हा हुए congress में शामिल। जी हां, जेडीयू के नेता रहे रामजतन सिन्हा अब congress पार्टी में शामिल हो गए हैं। आइए जानते हैं क्या है पूरी खबर। जैसा कि आप सब जानते हैं, bihar विधानसभा चुनाव से पहले congress की एक नई मजबूती देखने को मिली है। congress पार्टी जो है दिन ब दिन मजबूत होती नजर आ रही है। वहीं bihar के पूर्व मंत्री रामजतन सिन्हा बुधवार को congress में शामिल हो गए। नई दिल्ली में इस मौके पर bihar congress के प्रभारी पवन खेड़ा और जो है राज्यसभा सांसद सैयद नाजिर हुसैन और प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह के समक्ष उन्होंने congress का हाथ थामा। आपको बताते हुए चलते हैं कि रामजतन सिन्हा पहले congress में थे, बाद में वो जेडीयू में शामिल हो गए। हालांकि जेडीयू से भी उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और अब बुधवार को फिर से congress का दामन पकड़ लिया है रामजतन सिन्हा ने। वहीं लोगों का कहना है कि उन्होंने congress में घर वापसी की है। congress में शामिल होने के बाद bihar के सीएम nitish kumar पर डायरेक्ट हमला बोल दिया है। congress में आते ही नीतीश से इस्तीफे की मांग कर दी है। उन्होंने कहा कि nitish kumar को इस्तीफा दे देना चाहिए। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान congress में वापसी पर रामजतन सिन्हा ने कहा कि जैसे आप लोग काम में व्यस्त रहते हैं, पर जब घर जाते होंगे तो खुशी मिलती होगी। सर्विस करने वाला व्यक्ति हो या फिर कोई बाहर रहने वाला व्यक्ति, जब वो घर लौटता है तो जिस प्रकार उसे खुशी मिलती है, ठीक वैसे ही आज मुझे खुशी मिल रही है। आज मुझे वह खुशी हो रही है जो एक काम करने वाले व्यक्ति को घर लौटते वक्त होती है। साथ ही साथ सिन्हा बोले कि क्षमता से पार्टी संगठन को और मजबूत करेंगे, पार्टी के लाइन के साथ मिलकर काम करेंगे। आगे नीतीश सरकार पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि शासन की जो भागदौड़ है राज्य सरकार के हाथ में नहीं बल्कि चंद अफसरों के हाथ में है। सवाल उठाया कि अफसरों के चलते ही पुल गिर रहे हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई कौन करेगा। वहीं दूसरी ओर रामजतन सिन्हा की तारीफ करते हुए नजर आए प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह। उन्होंने क्या कुछ कहा आपको बताते हैं। उन्होंने कहा कि कैसे एक छात्र आंदोलन से रामजतन सिन्हा का पॉलिटिकल करियर शुरू हुआ और जो उस जमाने के लोग थे वो सभी लोग जानते हैं कि कैसे छात्र संघ के चुनाव में लालू यादव को हराकर रामजतन सिन्हा ने अपने पॉलिटिकल करियर की जो है शुरुआत की, कैसे उस एक इंसिडेंट के बाद उनके पॉलिटिकल करियर जो है शुरू हुआ। आपको बता दें कि इसके बाद रामजतन सिन्हा के पॉलिटिकल करियर का ग्राफ जो है दिन ब दिन बढ़ता चला गया। फिर bihar सरकार में मंत्री रहे, चार बार विधायक बने और लंबे समय तक इन्होंने जो है राजनीति से अपना जुड़ाव रखा। बल्कि bihar प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष भी बने। रामजतन सिन्हा के कार्यकाल में congress को काफी ख्याति मिली। जमीन पर congress को जो है काफी मजबूती मिली इस दौर में। जमीनी तौर पर जो है congress बहुत मजबूत हुई। किसकी वजह से? रामजतन सिन्हा की वजह से। इसी के साथ congress पार्टी ने सिन्हा का तहे दिल से स्वागत किया। प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने कहा कि हम रामजतन सिन्हा का स्वागत करते हुए यह जरूर कह सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो अखिलेश सिंह है उन्होंने वो जो है आश्वासन देते हुए दिख रहे हैं कि सिन्हा के मार्गदर्शन से निश्चित रूप से आने वाले जो विधानसभा चुनाव है उसमें फिर से संगठन जो है एक संगठन को एक नई मजबूती मिलेगी। ये एक बड़ा बयान जो है प्रदेश अध्यक्ष की ओर से। इसी के साथ उम्मीद जताई जा रही है कि संगठन धारदार धारदार मतलब जो तलवार होती है, तलवार की जो दो धारियां होती हैं, धारदार बनेगा और संगठन जो है जमीनी स्तर पर मजबूत देखा जा सकता है, मजबूत दिखेगा किसके, सिन्हा के मार्गदर्शन से, ऐसा अखिलेश सिंह का कहना है। ये पहली बार नहीं है जब पार्टी का कोई नेता या कार्यकर्ता पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में जाता है। बीजेपी का कोई नेता या कार्यकर्ता congress में आता है या फिर congress का कोई जो नेता या कार्यकर्ता है वो बीजेपी में जाता है या JDU में जाता है, किसी अन्य पार्टी में जाता है। ऐसा कई बार होता आ, होता चला आया है और पार्टियों में अक्सर ये देखने को मिलता है। वहीं अब जो है सिन्हा की वापसी पे आ, कई लोग जो है सवाल उठा रहे हैं। जो समर्थक है वो कह रहे हैं कि अगर सुबह का भूला शाम को घर वापस आता है तो उसको भूला नहीं कहते हैं। वहीं अब ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि पार्टी के बदलते हालात को देखकर रूठे हुए, छोड़ के गए हुए सब जो है वापस आना चाह रहे हैं। अगर हम तुलना करें congress की 2019 से, तो 2019 में congress एक जो है विपक्ष के रूप में जरूर सत्ता पक्ष के सामने खड़ी थी, पर एक मजबूत विपक्ष के रूप में सत्ता पक्ष में नहीं खड़ी थी। और आज अगर हम congress को देखते हैं तो congress एक मजबूत विपक्ष के रूप में सत्ता पक्ष के सामने खड़ी हुई है। congress की मजबूती को देखकर रूठे हुए कह सकते हैं, रूठे हुए कह सकते हैं, भूले हुए कह सकते हैं, सब जो है पार्टी में वापस आने का सोच रहे हैं। वहीं लोगों का कहना है कि अगर सुबह का भूला शाम को घर वापस आ जाता है तो उसको भूला नहीं कहते हैं। तो इस मुद्दे में बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए PRB. तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।